माचिस की तीली। एक दिन एक किसान नाव पर बैठकर नदी पार कर रहा था। उसने एक बीड़ी जलाई और माचिस की तीली को फूंक मारकर पानी में फेंक दिया। पास में बैठे आदमी बार बार सोचता रहा कि किसान ने तीली को अगर पानी में ही फेंकना था तो तीली को बुझाया क्यों? उसकी समझ में नहीं आया। फिर उसने हिम्मत की और किसान से पूछ ही लिया कि तीली को पानी में फेंकना था तो फूंक से बुझाया क्यों? तीली तो पानी में जाकर अपने आप ही बुझ जाती। किसान ने जवाब दिया, ये उसकी आदत है। उसके पिताजी ने कहा था कि तीली को हमेशा बुझा कर ही फेंकना चाहिए, क्योंकि एक तीली किसी का घर जला सकती है। अब बात आती है छोटे से कहानी से बड़े से संदेश की, जो कहानी की गहराई में जाने पर पता चलता है। जिस तिली से किसी का घर जलता है उस उसमें तिली फेंकने वाले की कोई गलती नहीं होती। गलती होती है उसकी आदतों की, उसके संस्कार की, जो उसे उसके माँ बाप से मिले हैं। तो दोष उनका नहीं, उनके परवरिश का दोष है। महात्मा जी ने कहा था कि बच्चे अपने माँ बाप का प्रतिनिधित्व करते हैं। आदमी जो भी करता है अपनी आदत के अनुसार ही करता है। कोई अपनी माँ को डांट देता है, कोई अपने पत्नी पर हाथ उठाता है, रिश्तों को अहमियत नहीं देते हैं, छोटी छोटी बातों पर झगड़ा करते हैं और आजकल तो सोशल मीडिया पर आ आकर अपनी भड़ास निकालते हैं, लोगों को गालियाँ देते हैं और दूसरे लोगों का नुकसान करते हैं। उन्हें ये सोचकर माफ़ कर देना चाहिए कि उनकी परवरिश में दोष है, वो इरादतन ऐसा नहीं कर रहे हैं बल्कि आदतन ऐसा कर रहे हैं। ये सब करना उनकी आदत है। जिन्होंने ज़िंदगी में संस्कार नहीं सीखे उनके बारे में क्या सोचना। ये बात अलग है कि ऐसा काम किसी का घर जला देते हैं, पर इसके बाद भी हमें लगता है कि उन्हें ये सोच कर माफ़ कर देना चाहिए, दोष उनका नहीं है, वो वही करेंगे जैसा उन्होंने सीखा है। वो कहते हैं, जैसा बीज बोएँगे वैसा ही फल मिलेगा। हमें अपने माँ बाप को धन्यवाद देना चाहिए कि उन्होंने हमें अच्छी आदतें सिखाई है और अच्छे इंसान बनाया। अगर आपको ये आर्टिकल पसंद आया तो कृपा करके इसे शेयर कीजिए, कमेंट करके बताएँ आपको आर्टिकल कैसा लगा और हमारे आने वाले आर्टिकल को पाने के लिए फ्री में सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.